कि दस रुपया लेकर भी जो सुख सुविधा जनता को मिलनी चाहिए पार्क के अंदर मौजूद नहीं है। ये जो झूला झूलने के लिए बनाया गया है, इसकी हालात क्या है? कबाड़ा हो चुका है, क्या हालात में है आप देख सकते हैं। पूरा पार्क का स्थिति क्या बना हुआ है। सो यही है पार्क। तो ये तो चिल्ड्रन पार्क है, बच्चों को घूमने के लिए तो आपसे भी शुल्क लेके अंदर आने दिया गया है।
जी हम लोग।
जो बच्चों को झूला झूलने के लिए था, शायद अब नज़र नहीं आ रहा है। नगर परिषद झुमरी तिलैया का पार्क का, चिल्ड्रन पार्क का विकास, यही है असली विकास। जहां बच्चों को खेलने के लिए दिखाया गया था, आप देख सकते हैं कबाड़ा बना हुआ है। नमस्कार, जोहार, स्वागत है सोशल संवाद में। मैं अजय कुमार पांडे, कोडरमा झुमरी तिलैया से। अभी हम लोग नगर परिषद झुमरी तिलैया कोडरमा सदर प्रखंड कैंपस में मौजूद हैं, जहां आप देख सकते हैं ये चिल्ड्रन पार्क है और नगर विकास विभाग झारखंड सरकार का आदेश है कि चिल्ड्रन पार्क में नाबालिग बच्चे लोगों का यह पार्क है। और अभी हम दिखाएंगे आपको कि इस पार्क के अंदर में सरकार के आदेश का किस तरह से नगर परिषद के, के अधीन चिल्ड्रन पार्क में धज्जियां उड़ाई जा रही है। तो अभी हम लोग अपने सहयोगी से कहेंगे कि चलें हम लोग पार्क के अंदर और दिखाएंगे कि जिनकी उम्र 22 साल, 25 साल, 18 साल से ऊपर, कहने का तात्पर्य है कि सरकार का जो आदेश है कि बच्चों लोग का पार्क है और यहाँ पे किस तरह से जो बालिक हैं 20 साल, 25 साल, 18 साल से ऊपर लोगों लोग को पार्क में घूमने का आदेश दिया जाता है। और हमारे साथ अभी जो यहाँ गार्ड भी मौजूद हैं, वो शायद कोई इनका शुल्क है दस रुपया। कितना लेते हैं आप?
दस रुपया।
दस रुपया ना?
जी सर।
चलिए हम लोग सहयोगी से कहेंगे अंदर चलेंगे हम लोग। देखिए कहाँ हुआ घर आपका?
कोडरमा।
उम्र कितना है आपका?
बत्तीस।
देखिए ये चिल्ड्रन पार्क है और सिर्फ बच्चों लोग, बच्चा भी था आपके साथ में। देखिए किस तरह से नगर परिषद के द्वारा धज्जियां उड़ाया जा रहा है। हम लोग अभी अंदर भी चलेंगे, चलें अपने सहयोगी से कहेंगे कि पूरा पार्क का नज़ारा दिखाया जाए। देखिए नगर परिषद झुमरी तिलैया के अधीन ये नगर ये चिल्ड्रन पार्क है, जहां बच्चों को घूमने का मनोरंजन के लिए झारखंड सरकार के द्वारा झुमरी तिलैया के अधीन नगर परिषद के द्वारा एक चिल्ड्रन पार्क का निर्माण कराया गया है। देखिए अभी हम लोग पार्क के अंदर जो झूले लगे हुए हैं बच्चों लोगों के लिए वो दिखा रहे हैं, इसकी वजन भी दिखाएंगे।
देखिए क्या हालात है, टूटा फूटा भी पड़ा हुआ है। अभी देखिए देखिए ये जो झूला झूलने के लिए बनाया गया है, इसकी हालात क्या है, कबाड़ा हो चुका है। आप देख सकते हैं इधर भी, आप भी पार्क के अंदर घूमने आए थे।
हाँ।
कितना शुल्क लिया गया आपसे?
एक
पैसा नहीं लिया गया आपसे? चलिए अभी हम लोग बात करेंगे। देखिए लोग पार्क आए हैं घूमने के लिए, आप लोग भी पार्क के घूमने आए हैं?
नहीं मज़े करने आए हैं। Same to you.
कहाँ से आए हैं?
मैं कोडरमा से।
कितना उम्र हुआ आपका?
अठारह सौ प्लस किया। अठारह से प्लस है।
किस कॉलेज में पढ़ते हैं?
कॉलेज में नहीं पढ़ते, काम करते हैं।
आपकी उम्र क्या है? 18 प्लस है। चलिए आप देख सकते हैं कि इस चिल्ड्रन पार्क की हालात क्या है। देखिए जहां बच्चों को खेलने के लिए दिखाया गया था, आप देख सकते हैं कबाड़ा बना हुआ है। दस रुपया शुल्क लिया जाता है इसी कबाड़ा में, और बच्चों का और जो शुल्क लेकर जब लोग अंदर प्रवेश करते हैं तो यहाँ ना बच्चों को खेलने के लिए अच्छा कोई सामान पड़ा हुआ है, और जहाँ बच्चों को घूमने का आदेश है सरकार के द्वारा, वहाँ पे 20 साल, 25 साल, 18 साल के लोगों को पार्क के अंदर में घूमने का आदेश दिया जाता है और 10 रुपया का शुल्क लिया जाता है। आप देख सकते हैं इसकी हालात क्या है। देखिए देखिए देखिए, यही है नगर परिषद झुमरी तिलैया। आप देख सकते हैं एक कोडरमा जिला के नगर परिषद झुमरी तिलैया का चिल्ड्रन पार्क है, बच्चों को खेलने के लिए यही निर्माण कराया गया था। बताइए किस हालात में यह पार्क पड़ा हुआ है, मृत प्राय में पड़ा हुआ यह पार्क है। आप देख सकते हैं, आगे भी हम सहयोगी से कहेंगे चलें दिखावें हम लोग। देखिए आप देख सकते हैं क्या हालात में है, आप देख सकते हैं पूरा पार्क का स्थिति क्या बना हुआ है। सो यही है पार्क। देखिए अभी आगे भी दिखाएंगे स्थिति क्या बना हुआ है। हम लोग पूरे पार्क की दुर्दशा दिखा रहे हैं कि 10 रुपया लेकर भी जो सुख सुविधा जनता को मिलनी चाहिए पार्क के अंदर मौजूद नहीं है। देखिए यह स्थिति, देखिए जो बच्चों को झूला झूलने के लिए था शायद अब नज़र नहीं आ रहा है पार्क के अंदर में। आप देख सकते हैं नगर परिषद झुमरी तिलैया, और देखिए स्वच्छ भारत मिशन पार्क के अंदर में आप देख सकते हैं कि स्वच्छता के प्रति नगर परिषद झुमरी तिलैया कितनी गंभीर है इसे आप देख सकते हैं।
देखिए पूरा कचरा अंदर ही जो है सो जमा किया जाता है।
है।
तो ये तो चिल्ड्रन पार्क है, बच्चों को घूमने के लिए तो आपसे भी शुल्क लेके अंदर आने दिया गया है।
जी हम लोग भी शुल्क दे के ही आते हैं।
तो आपके तरह के भी लोग, मतलब आपके उम्र के लोग भी इस पार्क में घूमने के लिए आते हैं।
हम लोग फैमिली के साथ आए हैं।
देखिए ये नगर परिषद खुलेआम झारखंड सरकार के आदेश की धज्जियां उड़ाई जा रही है। सरकार के आदेश के विपरीत चिल्ड्रन पार्क में सिर्फ बच्चों लोगों के लिए ही पार्क में घूमने के लिए सरकार के द्वारा निर्माण कराया गया था, लेकिन देखिए नगर परिषद के द्वारा दस रुपया की राशि लेकर किस तरह का खेल खेला जा रहा है। देखिए नगर परिषद झुमरी तिलैया का पार्क का, चिल्ड्रन पार्क का विकास, यही है असली विकास। देखिए नगर परिषद झुमरी तिलैया के द्वारा चिल्ड्रन पार्क का निर्माण कराई गई थी और निर्माण के बाद जो साजो सामान इस पार्क में लगाया गया था, शायद आज वो सामान सुरक्षित नहीं है। लोगों से दस रुपया राशि लेकर पार्क के अंदर तो प्रवेश की आदेश दे दी जाती है, लेकिन जो जो सुविधाएं यहाँ मिलना चाहिए लोगों से, लोगों को शायद वो सुविधा नहीं मिल पाती है। और पूरा पूरी मेरा मानना है कि नगर परिषद झुमरी तिलैया कहीं से ना कहीं से मुख्य रूप से जिम्मेवार हैं, क्योंकि ये पार्क उनके अधीन क्षेत्र में आता है और शायद नगर परिषद के कार्यपालक विशेष पदाधिकारी हमको तो नहीं लगता है कभी वो आके पार्क का निरीक्षण किए होंगे। यदि वो निरीक्षण करते तो उनको खुद पता चलता कि पार्क के अंदर में संवेदक के द्वारा जो साजो सामान लगाई गई थी, शायद वो सामान अब सुरक्षित नहीं है। अभी हम लोग पार्क के जो स्टाफ हैं, संवेदक के द्वारा इनको रखा गया इस पार्क में। किस पद पे हैं आप?
हम टिकट काटते हैं। जी।
नाम क्या हुआ आपका?
पंकज कुमार चौरसिया,
मकान?
गुरुद्वारा गली,
कितना तनख्वाह मिलता है आपको?
नौ हज़ार रुपया महीना।
तो आप बताइए, पार्क के अंदर में जो सामानें लगाई गई है नगर परिषद झुमरी तिलैया के द्वारा, जब हम लोग अंदर जा रहे थे देखे तो पूरे सामान टूटे फूटे पड़े हुए हैं, इस पे आपका क्या कहना है?
इसके लिए सुधार करना चाहिए नगर पालिका को, जल्द से जल्द। पब्लिक को बहुत तकलीफ़ होती है, बच्चे लोगों को बहुत कष्ट होता है, झूला में कपड़ा फट जाता है, पैंट फट जाता है, पुराने झूले हैं सारे।
देखिए ये कह रहे हैं कि जो झूला है वो पुराने हैं, बच्चे लोग जब झूलते हैं तो उनके कपड़े फट जाते हैं और नगर परिषद झुमरी तिलैया के द्वारा तत्काल इन सामानों को तो बदल बदली कर देना चाहिए, नया रूप से नए सामान लगा देना चाहिए। आगे क्या कहना है?
जितना जल्द हो सके इसका मरम्मत किया जाए, वो अच्छा रहेगा सभी लोग के लिए।
तो जो बच्चे की जगह पे जो 20 साल 25 साल 30 साल लोगों को भी घुमाया जाता है, इस पे आपका क्या कहना है?
ये सब चीज़ पर रोक हुआ होगा, सभी को रोका जाएगा।
देखिए, ये बता रहे हैं कि जो बच्चों की जगह पे जो 20 साल 25 साल के लोग घूमने जाते हैं पार्क में, उन लोगों पर रोक लगाया जाएगा। तो कब से ये रोक लगाया जाएगा?
जब ये मरम्मत हो जाएगी तब से।
चलिए, अपने सहयोगी संतोष मिश्रा जी के साथ जय हिंद।